नमस्कार, आपका बर्थ डिटेल 16 जनवरी 1971 बारह बजकर इकतीस मिनट नून टाइम आपने हमें बताया है। कुंडली मेष लगन की कुंडली है और चंद्रमा इस कुंडली में सिंह राशि में पंचम भाव में बैठा हुआ है, यानी लगन के मालिक मंगल हैं, राशि के मालिक सूर्यदेव हैं। लगन से शुरुआत करते हैं कि लगन मेष लगन, जो कि स्वभाव के अंदर एनर्जी देता है। चर राशि का लगन है, व्यक्ति के स्वभाव में एनर्जी देता है तो कुछ जल्दबाजी और क्रोध भी देता है। लेकिन ऐसे लोग स्वभाव से मेहनती देखे गए हैं, ये मैंने बहुत सारे होरोस्कोप्स में ऐसा पाया गया है। लगन में शनि विराजमान है। शनि एक अपने आप में लेबरी प्लेनेट है, यानी ये व्यक्ति को मेहनत करने की क्षमताएँ देता है। जीवन में कितनी और किस हद तक मेहनत करनी है वो शनि यहाँ कराने में सक्षम है। शनि यहाँ वक्री भी है, इसलिए जीवन में कुछ बातों का रिपीटेशन भी ये प्लेनेट देता है। नीच का शनि है, दशमेश होके है, और जब रिपीटेशन की बात करते हैं तो कभी-कभी जीवन में प्रोफेशनली नुकसान या प्रोफेशन में हो आने वाली बाधाएँ का रिपीटेशन लाइफ में होता है कि एक बार प्रॉब्लम आ गई, फिर लाइफ में दोबारा भी प्रॉब्लम आई उस तरीके की कि हाँ मेरे साथ ऐसा पहले भी हुआ था। यानी व्यवसाय से संबंधित उतार चढ़ाव ये देने में सक्षम है, लेकिन मेहनत के बल पर आपको जीवन में सफलता दिलाने वाला ये ग्रह भी है। शनि जब लग्न में होता है तो उसकी तीसरी दृष्टि जब आपके साहस के भाव पर पड़ती है तो ये आपकी हिम्मत को टूटने नहीं देता, आपको कर्मशील बनाता है, क्योंकि ये कर्म और लाभ का मालिक होकर लगन में है। कर्मशील बनाएगा, मेहनत कराएगा, बहुत अधिक प्रयास या व्यक्ति कह सकते हैं व्यक्ति अपने आप को स्वयं निर्माण करता है अपना, कि मुझे अपने जीवन में स्वयं अपने जीव बल पर उठना है, वैसी स्थिति को ये प्लेनेट यहाँ शो कर रहा है। तो ये अपने आप में स्थिति अच्छी है, इसको मैं खराब स्थिति नहीं कहता। जब प्लेनेट वक्री हो जाता है तो चेष्टा बलि बढ़ जाती है, यानी कि व्यक्ति के भीतर खोजबीन की प्रवृत्ति होती है, वो कुछ ना कुछ नई नई बातों के बारे में सोचता है, विचारता है, अपने कार्य को आगे बढ़ाने के लिए तत्पर रहता है। चंद्रमा जब केतु के साथ हो, राशि का मालिक भी है, तो चंद्रमा है मन और केतु देता है लाइफ के अंदर प्रॉब्लम। जब चंद्रमा के साथ केतु हो जाता है तो ये मेंटली डिस्टर्बेंस देता है, ये व्यक्ति को मन में प्रॉब्लम देता है, टेंशन दे सकता है, एग्रेशन दे सकता है, जल्दबाजी दे सकता है, तो उससे आपको बचना होगा। वैसे चौथे घर का मालिक जब पंचम भाव में बैठा हुआ हो तो ये अपने आप में बेहतर होता है। चतुर्थेश का पंचम में जाना, भूमि, जमीन, जायदाद, वाहन, सुख आदि व्यक्ति को मिल जाते हैं। पंचम का मालिक देखिए सूर्य है।
ये पंचम भाव का मालिक सूर्य कर्म भाव में बैठा है। व्यक्ति अपनी बुद्धि का इस्तेमाल, अपनी शिक्षा का इस्तेमाल, अपने ज्ञान का इस्तेमाल अपनी प्रोफेशनल लाइफ में करता है और उससे सफलता प्राप्त करता है। जब सूर्य लक्ष्मी स्थान का मालिक होकर कर्म में हो, यानी प्रोफेशनल लाइफ कर्म से आपके जीवन में आएँगी लक्ष्मी, तो ये एक अच्छा योग यहाँ बनता दिखाई दे रहा है। सूर्य दशम में दिग्बली होते हैं तो व्यक्ति को जीवन में बड़े लोग, अधिकारी वर्ग या जो समाज में प्रतिष्ठित इंसान होते हैं उनके साथ मिलकर काम करने से भी सफलताएँ मिलती हैं। राहु एकादश में शनि की राशि में है वो, तो ये प्लेनेटरी पोजीशन लाभ के लिए अच्छी है, सोर्स ऑफ इनकम के लिए अच्छी है। आपको जीवन में अच्छे स्तर पर लाभ देने के लिए राहु तत्पर रहेंगे। बुध इस कुंडली में दो खराब स्थान का मालिक है, तीन और छह, लेकिन बैठा हुआ है एक अच्छे स्थान पर। इसका मतलब व्यक्ति अपने जीवन में संघर्ष करके, मेहनत करके भाग्य का निर्माता होगा। साथ ही साथ टूर से, ट्रैवलिंग से, यात्राओं से, स्थान परिवर्तन करके, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करके, दूसरे लोगों के साथ संबंध बनाकर, दूर के लोगों के साथ संबंध बनाकर अगर व्यवसाय व्यापार करता है तो जीवन में उसको तरक्की हासिल होती है। चलिए अब बात करते हैं आपकी कुंडली के राजयोग की, कि शुक्र, बृहस्पति और मंगल का राजयोग कुंडली के अष्टम भाव में बना हुआ है। यानी कि शुक्र कौन है? धन भाव और सप्तम भाव का मालिक है। इसको कुछ लोग मारक भाव भी कहते हैं, लेकिन मार्केश की टेंडेंसी ये नहीं होती है कि उसकी दशा आएगी तो वो आपको मार देगा। ये बिल्कुल दिमाग से निकालना होगा, क्योंकि लोग बाग इसके लिए डराते हैं। मेष लगन के लिए शुक्र को अच्छा ग्रह नहीं कहा गया, लेकिन यहाँ पर देखने वाली बात यह है कि ये शुक्र की दशा अगर जीवन में कभी आएगी, जैसे तीन जून तेईस से एक फरवरी 2026 के बीच बृहस्पति में शुक्र आएगा। बृहस्पति कहाँ है? अष्टम भाव में। शुक्र कहाँ है? अष्टम भाव में। अब बृहस्पति में शुक्र की दशा चले तो व्यक्ति को उस दौरान अपने पैसे को संभालना होगा। आपको किसी गलत इन्वेस्टमेंट से बचना होगा, किसी को देनदारी में नहीं रखना है, पैसे नहीं दे देने हैं, क्योंकि ऐसी स्थिति में जो मारक होगा वो होगा आपके पैसे का मारक। यानी इस दौरान पैसा डूबने की इंडिकेशंस बहुत ज़्यादा रहेंगे। जब ग्रह अष्टम भाव में होता है और दशा आ जाए गुरु में शुक्र जैसे ग्रह की, तो घर के बड़े बूढ़ों को कष्ट होना या उनके दुख या उनको शारीरिक कष्ट की स्थितियाँ भी ऐसे समय में देखी गई हैं। तो खास तौर पर पैसे का ध्यान देना होगा। वैसे ये दशा आपके लिए खराब नहीं होगी, प्रोफेशनली आपको तरक्की ही देगी।
बृहस्पति भाग्य स्थान का मालिक जब होके जब अष्टम में हो और लग्नेश मंगल भी अष्टम में हो तो ये सारे ग्रह मिलकर अष्टम में राजयोग तो बनाते हैं। जब अष्टम का राजयोग बने तो व्यक्ति के जीवन में राजयोग की प्राप्तियाँ देरी से, मुश्किल से और संघर्ष के साथ होती हैं। यानी राजयोग तो मिलेगा लेकिन परेशानियों के साथ। बृहस्पति अष्टम में है, जल तत्व राशि में द्वादशेश होके हैं। पुराने समय में विदेश की यात्राओं के लिए या हवाई यात्राएँ नहीं होती थी, सबको जलीय यात्रा करनी पड़ती थी, लेकिन आज के समय में देशकाल पात्र बदल गया है। अब लोग हवाई जहाज से यात्रा करते हैं, तो इसको कहते हैं हवाई योग, दूर स्थान से जुड़ने का योग, यात्रा का योग, विदेश यात्रा का योग। जब भाग्येश अष्टम में हो तो फिर से वही स्थिति है, भाग्य का अष्टम में जाना यानी कि भाग्य बनाने में अड़चने आना। कभी-कभी व्यक्ति स्वयं की गलती से भी अपने भाग्य का नुकसान कर लेता है, तो वो कॉम्बिनेशन यहाँ बनता है। ये तो ही प्लेनेट की पोजीशन की बात। नवांश कुंडली में बहुत सुंदर स्थितियां बनती हैं। बृहस्पति सप्तमेश होके लगन में और बुध स्वग्रही है, पत्नी की तरफ से सुख सहयोग दिखाने वाला ये योग है। कभी-कभी ससुराल पक्ष से भी व्यक्ति को सहयोग मिल जाता है। अब बात करते हैं दशाओं की। बृहस्पति की महादशा आपको चल रही है काफी लंबे समय से, ये आई है आपके जीवन में 2015 से, इसको लगभग पांच वर्ष हो गए। क्या है बृहस्पति? बृहस्पति है नाइन्थ लॉर्ड, भाग्य और द्वादश का मालिक अष्टम में। भाग्य बनाने के लिए व्यक्ति को बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ रही है, क्योंकि यहाँ कर्म की कुंडली, ये दशमांश कुंडली है जहाँ से प्रोफेशनल लाइफ के सक्सेस देखते हैं हम, वहाँ पे बृहस्पति तीन छः का मालिक होके द्वादश में बैठा है, यानी टूर से, ट्रैवलिंग से, यात्राओं से, दूर स्थान से जुड़कर स्थान परिवर्तन करके आपको फायदे मिलेंगे। और साथ में सूर्य लाभेश है, यानी सोर्स ऑफ इनकम भी बाहर के लोगों से या दूर स्थान से बन रही है। अब चल रही है दशा आपको बृहस्पति में बुध, जो कि जून 22 तक चलेगी। बुध क्या है इस कुंडली में? तृतीयेश है, यानी फिर से लाइफ के अंदर जितना व्यक्ति भागा दौड़ी करेगा उतना उसको गेन मिलेगा, टूर ट्रैवलिंग्स करेगा फायदा मिलेगा। षष्ठेश होके नौवें घर में है, भाग्य को बनाने के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ेगा। दशा खराब नहीं है क्योंकि बुध नवांश दशमांश में पंचम में बैठे हैं, राहु के साथ हैं। कभी-कभी राहु के साथ बुध जब पंचम में हो तो व्यक्ति अधिक लाभ या लालच के कारण पैसा लगा देता है और उसको नुकसान होता है। ऐसे समय में आपको कोई भी झटके के पैसे के चक्कर में नहीं पड़ना है। नॉर्मल तौर पे व्यापार करिए, पैसे का लेन देन सावधानी से रखिएगा।
नवांश में भी बुध अपनी राशि में है, तो बृहस्पति में बुध जून 22 तक चलेगी, दशा अच्छी है। सवाल ले लेता हूं आपके कुछ। Health, do I have any serious ailment in future? देखिए वर्तमान में देखें तो थोड़ा बहुत हेल्थ इश्यूज मुझे दिखाई देते हैं, लेकिन मुझे कोई बहुत बड़ा हेल्थ का खराब इंडिकेशंस अभी आपके चार्ट में नहीं आया है। हाँ, गले से संबंधित समस्याएं, गले में थायराइड ग्लैंड भी होता है, तो गले से संबंधित समस्याएं, थायराइड ग्लैंड से रिलेटेड समस्याएं आपको जीवन में परेशान कर सकती हैं। बाकी कोई बड़ी परेशानी नहीं दिखती। Business, how will I do in business in future? ईश्वर कृपा से आप अपने बिजनेस में आने वाले समय में अच्छी प्रोग्रेस करेंगे। बस धीरे चलिए, सुरक्षित पहुंचिए, अचानक से बड़े लालच लाभ के चक्कर में नहीं पड़िएगा। I want to retire when I am 50। आप अपने जीवन में 50 साल की उम्र में रिटायरमेंट चाह रहे हैं। Will be able to do that? If no then when will I retire from my business? देखिए, इस एक कटु सत्य है, कटु सत्य है, व्यापारी का कभी भी कोई रिटायरमेंट नहीं होता। नौकरी वाले रिटायरमेंट लेते हैं, व्यापारी का कोई रिटायरमेंट नहीं होता, क्योंकि व्यापार का मतलब होता है जैसे जैसे आप जीवन में आगे चलते हैं वैसे वैसे वो प्रगति करता है। और आपकी दशाएं भी ये कह रही हैं कि आप आने वाले समय में प्रगति करेंगे। आप चाह रहे हैं मैं 50 में रिटायरमेंट ले लूं, मुझे लगता है कि आप 70 तक भी रिटायरमेंट नहीं ले पाएंगे, क्योंकि ये हॉरोस्कोप एक वर्कोहोलिक हॉरोस्कोप है, व्यक्ति लगातार काम करेगा। तो वो स्थिति है, क्योंकि बिजनेस आगे अच्छा है। Money, will I have any monetary problem in future and will I gain by selling property in future? देखिए, ईश्वर कृपा से प्रोफेशन अच्छा है तो पैसा आएगा और जीवन में तरक्की होगी। तो इस भगवान की कृपा से आपको आने वाले समय में पैसा अच्छा रहेगा, व्यवसाय भी अच्छा रहेगा। अब आप चाह रहे हैं क्या मुझे प्रॉपर्टी बेचने से फायदा मिलेगा या नहीं, उसके बारे में मैं बताता हूं। बृहस्पति में बुध चल रहा है, इसका जवाब देगी आपकी चतुर्थांश कुंडली कि क्या मुझे प्रॉपर्टी बेचने से फायदा है। अभी चल रही है बृहस्पति में बुध, अभी आप प्रॉपर्टी ना बेचें। आप 2022 के आधे के बाद यानी जून 22 के बाद अगर प्रॉपर्टी बेचेंगे तो आपको प्रॉपर्टी बेचने से फायदा मिलेगा। How will be my family life and daughters career and family life? देखिए, फैमिली लाइफ से मुझे कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं दिखाई दी, बाकी बच्चों का करियर कैसा रहने वाला है वो उनकी कुंडली से ही पता लगेगा। Will I move out of the town I stay now and relocate to another city और मे बी अनदर कंट्री? मैं बार बार एक ही बात को आपसे कह रहा हूं कि आपके पास बड़ा अच्छा समय चल रहा है जून 22 तक। आप स्थान परिवर्तन कर लो, जगह परिवर्तन कर लो, दूर चले जाओ, विदेश चले जाओ, क्योंकि अभी आपके पास बहुत अच्छा योग है ऐसा कि आप इस काम को कर सकते हैं और इसमें आपको सक्सेस भी मिलेगी।
मे बी अनदर कंट्री, बिल्कुल हाँ अनदर कंट्री दिखाई देती है। आ, आगे की लाइफ आपकी बेहतर है, ईश्वर कृपा से आपको काफ़ी बेहतर स्थितियां आगे आ रही हैं, घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है। प्लेनेटरी पोजीशन अपने आप में ठीक है, हाथ में भी स्थितियां ठीक दिखाई देती हैं, बस झटके के चक्कर में या बड़ा कुछ करने के चक्कर में आपको रिस्क से बचना होगा, नहीं तो पैसा खराब हो जाएगा आपका। बाकी आप अपना काम करते रहोगे तो देखना तरक्की भी आप करोगे। तो ये तो थे आपके सवालों के जवाब और आपकी कुंडली का किया हमने एनालिसिस। अब मैं आपको बताना चाहूँगा कुछ उपाय कि आप क्या उपाय करें जिससे आपको लाभ मिले। देखिए, हनुमान जी की पूजा ही करनी आपके लिए सबसे ज़्यादा बेस्ट रहने वाली है। आप अपने जीवन में हनुमान जी की पूजा निरंतर करें, बजरंग बाण, हनुमान चालीसा, हनुमान अष्टक, ऐसा कुछ भी रोज करें और भगवान सूर्यदेव को जल दें। सूर्यदेव को जल दें। सूर्यदेव के सामने जल देने के बाद वहां खड़े होकर सूर्य गायत्री या गायत्री मंत्र का भी कम से कम 11 या 21 बार आप जाप अवश्य कीजिएगा, आपके लिए फायदेमंद रहेगा। अगर हम किसी प्रकार के कोई रत्न की बात करते हैं कि आपके लिए कोई सूटेबल स्टोन अगर कोई है तो वो क्या है। देखिए, मैं अभी इस हॉरोस्कोप को देख के रत्न के मामले में कुछ सेटिस्फाइड नहीं हुआ, यानी मैं नहीं कहूँगा आपसे कि आप कोई रत्न पहने, क्योंकि ज़बरदस्ती रत्न पहनाना किसी को ये मुझको शोभा नहीं देता, क्योंकि जब कुंडली में कोई रत्न ही नहीं बन रहा है तो मैं आपको उसके लिए कहूँगा भी नहीं। चलिए, तो ये था आपका हॉरोस्कोप। सिर्फ उपाय ही कीजिएगा, उसी से आपको अच्छा खासा लाभ मिल जाएगा। नमस्कार।